चोरी हर जगह पे मना है, आप चाहे कंटेंट की करें या किसी भी किस्म की करें, तो google भी आपको पायरेसी नहीं करने देता। पायरेसी बेसिकली कंटेंट की चोरी है कि अगर आपका कंटेंट किसी और की कंटेंट वेबसाइट से उठ-, उठाया हुआ है तो google आपको पेनलाइज़ करेगा, और पेनलाइज़ का मतलब यह है कि वो आपको सज़ा देने के लिए आपकी रैंकिंग्स ख़त्म कर देगा। तो अगर आपके वेबसाइट पे कंटेंट ऐसा है जो किसी और की वेबसाइट पे पहले से पड़ा हुआ था तो आपको उस पर नहीं डाल सकते। अगर आप वो कंटेंट अपनी वेबसाइट पे डालेंगे तो मसला ये होगा कि google आपको उसमें पायरेसी के इल्ज़ाम में वो कहेगा कि जी आपने कंटेंट कॉपी किया है, आपने अपना कंटेंट नहीं लिखा, तो वो आपकी रैंकिंग्स डाउन करेगा और आपकी वेबसाइट की SEO की वो, आ, रैंकिंग्स ख़त्म हो जाएंगी google में। अच्छा, अब ये तो होगी वो, आ, कंटेंट की पायरेसी जो दूसरी वेबसाइट से लोग उठाते हैं, वो तो बिल्कुल मना है। लेकिन अक्सर लोगों को ये नहीं पता कि वो अपनी ही वेबसाइट की डुप्लीकेशन कर लेते हैं। इसको कंटेंट डुप्लीकेशन बोलते हैं। और इसमें होता ये है कि आप अक्सर अपनी ही वेबसाइट के पेजेस मल्टीप्लाई कर रहे होते हैं, google आपको उनके लिए भी पेनलाइज करता है, हालांकि आपको पता भी नहीं होता इन चीज़ों का। तो कंटेंट डुप्लीकेशन क्या है, इसमें हम ये बात करेंगे। सो, होता क्या है, अक्सर आप किसी वेबसाइट पे जाते हैं और वेबसाइट पे जाकर आप देखते हैं कि मुख्तलिफ तरह के यूआरएल्स आपको नज़र आते हैं। कभी आपने गौर नहीं किया होगा क्योंकि आपको शायद पता नहीं है कि वो उसका उनका मतलब क्या होता है, लेकिन आज मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से मुख्तलिफ यू आर एल, मुख्तलिफ जो यू आर एल्स हैं वो बेसिकली आपकी डुप्लीकेशन में हेल्प करते हैं। ये आपने सबसे पहले जो फंडामेंटल कॉन्सेप्ट समझना है कि google के लिए हर यू आर एल डिफरेंट है, वो उसको यूनिक यू आर एल लेता है। तो अगर आपने एक अल्फ़ाबेट की भी चेंज आ गई आपके यू आर एल में तो google उसको एक नया यू आर एल कंसिडर करेगा। वो यू आर एल पुराना और नया जो दो यू आर एल डिफरेंट होंगे उनको दो यू आर एल्स काउंट करेगा, हालांकि हो सकता है कि वो एक ही यू आर एल की दो शक्लें हों। तो for एग्जांपल अगर आप ये देखें तो ये बेसिकली तीन यू आर एल्स हैं। एक मोबाइल स्टोर के ऊपर एक स्मार्टफोन, स्मार्टफोन के नीचे अगर आप उसको रेटिंग से सेलेक्ट कर लें तो वो आपके वो क्वेश्चन मार्क लग के रेटिंग इज इक्वल टू फोर, तो फोर स्टार रेटिंग मैंने मोबाइल शॉर्टलिस्ट की है तो वो आगे फोर स्टार रेटिंग के मोबाइल नज़र आएंगे, लेकिन यू आर एल चेंज हो गया। उसके नीचे अगर आप जाएंगे तो वो C O D cash on delivery और बेसिकली वो उसकी उसको सिलेक्ट करने से वो भी यू आर एल चेंज हो गया। अब ये हैं तीनों डिफरेंट यू आर एल्स, तो google इनको तीन डिफरेंट यू आर एल्स काउंट करेगा। प्रॉब्लम ये है कि ये बेसिकली एक ही पेज की तीन शक्लें हैं और इसमें सिर्फ ये हो रहा है कि आपने जो फ़िल्टर लगाया है, जैसे आप फ़िल्टर ऑन करते हैं वो वो मोबाइल जो है वो सॉर्ट हो जाते हैं। कभी आप पॉपुलैरिटी से फ़िल्टर करते हैं, कभी आप ब्रांड वाइज फ़िल्टर करते हैं, तो कभी आप प्राइस वाइज फ़िल्टर करते हैं। ये होता किस तरह से है? तो फॉर एग्जांपल ये एक मोबाइल स्टोर की एग्जांपल है कि आप किसी मोबाइल स्टोर पे जाएंगे और आपको इस तरह से कोई मोबाइल का पेज आपने देखा, लेकिन आप देखेंगे लेफ़्ट साइड पे आपको फ़िल्टर नज़र आ रहे हैं। तो पहला फ़िल्टर मैं अप्लाई करता हूँ। जैसे ही मैंने उसको रेटिंग फोर स्टार एंड अबव मैंने सेलेक्ट किया, आप देखेंगे कि ऊपर फ़िल्टर की एक ऑप्शन मुझे बता दिया कि भाई ये रिज़ल्ट फ़िल्टर्ड हैं और फ़िल्टर में क्राइटेरिया क्या सेट हुआ है कि फोर स्टार एंड आपकी रेटिंग्स हैं, और नीचे उसका यूआरएल देखेंगे आप तो यूआरएल उसका चेंज हो गया। अब ये यूआरएल बेसिकली क्या बता रहा है, ये यूज़र को असल में क्वेश्चन मार्क लगाने के बाद रेटिंग फोर का मतलब ये है कि इसी पेज के ऊपर वो सारे मोबाइल जो फोर स्टार या फोर स्टार से ऊपर की रेटिंग के हैं सिर्फ वही दिखाने, बाकी हाइड हो गए हैं। अब हाइड होने का मतलब ये नहीं है कि वो इस पर एग्जिस्ट नहीं करते हैं, वो सिर्फ आपसे हाइड हुए हैं, लेकिन वो पेज के ऊपर एग्जिस्ट करते हैं और वो google को एक्सेसिबल भी हैं। तो प्रॉब्लम यहाँ पर ये आती है कि google को ये लगता है कि ये एक डिफरेंट पेज है क्योंकि इसका यूआरएल डिफरेंट हो गया है। अब ये आम लोगों को नहीं पता और ये अक्सर डेवलपर्स को भी नहीं पता होता कि ये कंटेंट डुप्लीकेशन में काउंट होता है। तो आप अपने ही पेज के दो वर्जन बना चुके हैं। जैसे ही आपने एक और फिल्टर लगाया, फॉर एग्जांपल मैं कैश ऑन डिलीवरी का फ़िल्टर लगाता हूँ, तो हम नीचे देखेंगे कि उसमें question mark service equal to C O D एक और जो है क्यूरी ऐड हो गई है। तो ये जो एंड पे ये जो यूआरएल के बाद ये जो क्यूरी चल रही है क्वेश्चन मार्क के बाद, इसको हम क्यूरीज बोलते हैं। इस क्यूरी से क्या होता है कि आपका वो वेबसाइट जो है बिहेव करती है आपके सिस्टम आपको कंटेंट दिखाने के लिए। सो, अब जैसे ही मैंने सी ओ डी सेलेक्ट किया तो मैं असल में चाह क्या रहा हूँ, मैं सिर्फ वो मोबाइल चाह रहा हूँ जो मुझे घर में कैश ऑन डिलीवरी पे मिल सकते हैं, मुझे बाकी मोबाइल नहीं चाहिए जिसके लिए मुझे पहले पेमेंट देनी पड़े या मुझे क्रेडिट कार्ड पे देनी पड़े। तो ये वो चीज़ें हैं जो आम आपको हर ई कॉमर्स स्टोर पे नज़र आती हैं। तो इन तीनों में मसला ये है कि google के लिए तीन डिफरेंट पेजेस हैं, तो ये कंटेंट डुप्लीकेशन की एक शक्ल है। इसके बाद एक और आपने प्रॉब्लम देखी होगी कि कंटेंट जो है उसमें अक्सर वेबसाइट्स में डब्ल्यू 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 लिखा होता है और अक्सर में नहीं लिखा होता। So for example A B C mobiles dot P K simple U R L अगर आप ओपन करें तो भी वेबसाइट खुल जाए, और अगर आप W W W dot A B C mobiles dot P K खोलें तो वो भी खुल जाए। तो असल में ये एक ही वेबसाइट के दो नाम हैं। प्रॉब्लम ये है कि ये भी दो डिफरेंट यू आर एल्स हैं और google इनको भी डुप्लीकेट काउंट करेगा। सो ये बड़ी कॉमन मिस्टेक है जो अक्सर वेबसाइट्स में देखने में आती है। होता क्या है कि वो वेबसाइट डब्ल्यू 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 से भी ओपन होती हैं और डब्ल्यू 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 के बगैर भी ओपन होती हैं। तो अगर आप देखेंगे कि आपके ब्राउज़र में कुछ जब आप यूआरएल देखेंगे उनमें डब्ल्यू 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 लिखा हुआ होगा और अक्सर डब्ल्यू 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 नहीं लिखा हुआ होगा।
इसमें अंडरस्टैंड करने वाली बात यह है कि अगर ये दोनों वर्जन से वेबसाइट ओपन हो रही है तो ये डुप्लीकेट है google के लिए। आपको वही पेज नज़र आएगा जो डब्ल्यू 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 के साथ और उसके बगैर नज़र आ रहा था। google को ये दो पेजेस, उसको ये दो पेजेस काउंट करेगा। और चूँकि ये हर यूआरएल से पहले आप डब्ल्यू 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 लगाएंगे तो वो खुल जाएगा, तो इसका मतलब ये हुआ कि आपकी पूरी की पूरी वेबसाइट जो है ना, उसमें जितने भी पेजेस हैं वो असल में डबल पेजेस हैं, क्योंकि google उनको दो जगह से एक्सेस कर सकता है। और इस बात पे आपको पेनल्टी पड़ेगी google से ये डुप्लीकेट कंटेंट है और आप अपने ही पेज की कॉपी कर रहे हैं, हालांकि वो एक ही पेज के दो यूआरएल हैं, आपने कॉपी नहीं की, लेकिन google इसको काउंट करेगा। तीसरी ऑप्शन, एक और भी तरीक, एक और भी असल में जो है ना डुप्लीकेशन होती है, वो इस तरह से कि अगर आपने देखा हो तो यूआरएल्स में कभी एच टी टी पी लिखा होता है और कभी एच टी टी पी के बाद एस भी लिखा हुआ होता है। एस का मतलब ये है कि ये इस पर S S L certificate installed है। ये एस एस एल सर्टिफिकेट क्या करता है, ये बेसिकली सिक्योरिटी एनहेंस करता है वेबसाइट के ऊपर, जिस पर हम मज़ीद बात करेंगे। लेकिन एच टी टी पी एस का मतलब ये है कि ये सिक्योर हाइपर टेक्स्ट ट्रांसपोर्ट प्रोटोकॉल है और ये इस प्रोटोकॉल पे पूरा इंटरनेट चलता है, इस पर भी हम बात कर चुके हैं। जब आप एस एस एल इंस्टॉल करते हैं तो वो H T T P S U R L वो भी ओपन होता है और बगैर एस एस एल के भी यू आर एल, वो तो पब्लिक यू आर एल होता है, वो तो ओपन होता ही है। प्रॉब्लम ये है इसमें भी कि अगर ये दोनों U R L at a time एक ही वेबसाइट के ओपन हो रहे हैं तो ये भी डुप्लीकेट यू आर एल काउंट होगा। हालांकि सिर्फ इसमें एक लेटर का फ़र्क है, लेकिन google ये कहेगा कि दो डिफरेंट पेजेस हैं जो कि आप ही की वेबसाइट के हैं, लेकिन आप अपनी ही वेबसाइट में कंटेंट डुप्लीकेट कर रहे हैं, जिसकी रीज़न ये हो सकता है वो कि आप रैंकिंग लेना चाह रहे हैं, तो google ने एक असूल बना दिया है कि आप नहीं कर सकते, तो उसका मतलब मतलब ये है कि आपने नहीं करनी, क्योंकि अगर आपके ये दोनों यूआरएल ओपन हो रहे हैं तो अगर ऐसे ही ओपन होंगे तो ये आपको कंटेंट डुप्लीकेशन में पेनल्टी देंगे।